आदाब नाजरीन, मेरा तारुफ़ Khan Yasmin Global Teachers Academy से। आज हम बात करेंगे कि Global Teachers Academy सबसे बेहतरीन क्यों है urdu मज़ामीन के लिए। ठीक है, देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब भी किसी भी मज़मून पर का अगर आप मुताला कर रहे हैं या किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो तीन होती है। सबसे पहले आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, ठीक है। दूसरा, उस बेसिक्स की बेसिस पे आपको जो होता है ना कॉन्सेप्ट बनाने आने चाहिए और उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, मतलब उस कॉन्सेप्ट की जो होती है कहाँ पर अप्लाई, यानी कहाँ पर आप उसके ज़रिए सवालात को जो होता है हल कर पाएंगे, ये सबसे अहम चीज़ होती है किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। तो हमारे Global Teachers Academy में जितने भी असातिज़ा आपको मिलेंगे वो असातिज़ा तमाम तलबा को जो होता है इक्वली देखते हैं और इक्वली उनके जो होता है मसाइल को हल करने की तरफ जो होते हैं कोशिश करते हैं। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर आपको जो पेपर वन में ज़्यादातर मतलब urdu मज़ामीन के जो बच्चे होते हैं उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आती है, तो पेपर वन में जो होता है total number of four teachers आपको मिलते हैं और वो चारों के चारों टीचर्स जो होता है उनका अपने अपने सब्जेक्ट्स के ऊपर बहुत ही ज़्यादा कमांड होता है, ठीक है, और वो बहुत ही आसानी से अपने कंसेप्ट्स को बच्चों को जो होता है एक्सप्लेन करते हैं और वो बताते हैं कि किस तरीके से आप कौन से क्वेश्चंस को जो होता है वो टारगेट कर सकते हैं और किस तरीके से उसे हल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ कि जो आपका मज़ामीन है, urdu मज़ामीन है, urdu मज़ामीन में भी आपको जो होता है टोटल नंबर फोर टीचर्स जो होता है वो अवेलेबल होंगे और हर टीचर्स का वही बात आ जाती है कि अपने सब्जेक्ट पे कमांड है। आपको सारी जो मतलब जैसे जैसे यूनिट्स कंप्लीट होते जाएगी आपको जो होता है उसकी नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिए जाए कर दिए जाएंगे। इसके अलावा जितने भी जैसे यूनिट कंप्लीट होती है आपके मॉक टेस्ट करे करवाए जाते हैं और मॉक टेस्ट के ऊपर जो होती है तफसीली मुताला किया जाता है, उसका तफसीली तज़किरा किया जाता है, फिर जिसकी वजह से आपको जो होती है हर चीज़ का आसानी से समझ आ जाता है कि किस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। जब सारी यूनिट्स कंप्लीट हो जाती हैं तो यूनिट्स कंप्लीट होने के बाद आपको टेस्ट सीरीज़ करवाई जाती हैं। उन टेस्ट सीरीज़ में पुराने जितने भी दस साल के पेपर दिए गए हैं उन दस साल के पेपर में कैसे क्वेश्चंस आए हैं, जैसे दो हज़ार पाँच में जो होता है वो कैसे क्वेश्चन पूछे जाते थे, दो हज़ार जो होते हैं दस में फिर कैसे क्वेश्चंस बनने लगे, दो हज़ार अट्ठारह के बाद से जो होता है वो क्वेश्चन का पैटर्न जो होता है एक्सट्रीम अमाउंट में चेंज हुआ है। तो ये सारी चीज़ों की डिटेल्स आपको जो होती है वो टेस्ट सीरीज़ करवाते हुए बताई जाती है।
जिससे आपको अपने कंसेप्ट्स बनाने में और उस कंसेप्ट का एप्लीकेशन करने में आपको बहुत ही आसानी होती है। उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा कि Global Teachers Academy सबसे बेस्ट क्यों है urdu मज़ामीन की तैयारी के लिए। आदाब।